ऑल राइट गाइस, तो हम लोगों ने अपने पिछले वीडियो में कवर किया था सीरियलाइजेशन, डीसीरियलाइजेशन एंड तमाम तरीके के interview questions related to serialization. हम लोग देखा था कैसे हम ऑब्जेक्ट को सीरियलाइज करेंगे, ऑब्जेक्ट को डीसीरियलाइज करेंगे, ट्रांजिएंट कीवर्ड क्या होता है, सीरियलाइजेशन इंटरफेस क्या होता है, बहुत सारे तरीके की चीज़ें देखी थी अपने पिछले वीडियो में। एंड ये सारी videos हम लोग इंटरव्यू सीरीज़ में कवर कर रहे हैं। बहुत सारी videos हमने यहाँ पे Playlist में डाल दिया, आप जा करके एक बार से ज़रूर से देखिए। इस वीडियो में हम एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करेंगे, रिकॉर्ड्स क्या होते हैं जावा में। और बहुत सारे लोग रिकॉर्ड्स को यूज़ नहीं करते हैं। ये जावा का नया फीचर है, जावा 14 में लॉन्च किया था, तो पुराना तरीका यूज़ कर रहे हैं। एंड इंटरव्यू में ये क्वेश्चन पूछा भी जा सकता है कि आपने जो Project बनाया क्या आपने रिकॉर्ड यूज़ किया है उसमें, और अगर आपने रिकॉर्ड नहीं यूज़ किया तो रिकॉर्ड क्यों नहीं यूज़ किया। नए फीचर में तो रिकॉर्ड्स, नए जावा के नए फीचर्स में तो रिकॉर्ड्स आते हैं, तो आपने रिकॉर्ड की हेल्प से डेटा कंटेनर ऑब्जेक्ट्स क्यों नहीं क्रिएट किए। तो ये सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे तो आप नहीं बता पाओगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और जावा में रिकॉर्ड समझते हैं। उसके बाद हम आपको यहाँ पे प्रैक्टिकल करके भी आपको दिखाएंगे कि एक्चुअली रिकॉर्ड्स क्या होते हैं एंड इनको हमें अपने Project के अंदर कैसे यूज़ करना है। अब अगर बात करें रिकॉर्ड्स की, तो रिकॉर्ड्स की हेल्प से एक रिकॉर्ड कीवर्ड है एंड रिकॉर्ड की हेल्प से हम लोग स्पेशल टाइप की class क्रिएट कर सकते हैं एंड उस class के पास कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ होंगी। ठीक है, इसको डिटेल में हम लोग समझते हैं। उससे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि ये रिकॉर्ड आया था जावा, ये इंट्रोड्यूस किया गया था, introduced introduced in Java 14। Java 14 में ये इंट्रोड्यूस किया गया था। इसका सिंपल सा मतलब होता है कि अगर आप जावा 14 से पहले का कोई वर्जन यूज़ करते हो तो आप जावा के रिकॉर्ड्स को नहीं यूज़ कर पाओगे। तो अगर आपका Project जावा 8 पे है, 11 पे है, तो इसको यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन आपका Project जावा 17 पे है, ठीक है, या जावा 19 पे है, या जावा 15 पे है, तो आप रिकॉर्ड्स को यूज़ कर सकते हो, इस फीचर को इनेबल करके यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं कि रिकॉर्ड्स क्यों लाया गया है, रिकॉर्ड्स क्या है। तो रिकॉर्ड्स अगर बात करें तो रिकॉर्ड की हेल्प से हम लोग स्पेशल टाइप की class क्रिएट कर सकते हैं, स्पेशल टाइप की, with the help of records, with the help of records we can create special type of class या special type of data carrier class, ऐसा बोल सकते हैं, क्योंकि इसकी हेल्प से हम लोग डेटा को कैरी करेंगे, ठीक है। मतलब इसके अंदर एक इस, ये एक कंटेनर क्रिएट करेगा जिसकी हेल्प से हम लोग डेटा को कैरी कर सकते हैं। तो इस इतना बोलना भी ठीक है, with the help of record, with the help of record we can create special type of class which helps, which helps to create data carrying object, ठीक है, डेटा कैरिंग ऑब्जेक्ट। थोड़ा सा इस चीज़ को समझने के लिए हमें थोड़ा सा कहानी समझनी पड़ेगी। कौन सी कहानी यार, कौन कहानी, हम लोग पहले कैसे प्रोजेक्ट्स में काम करते थे। ध्यान देखिए, जब जावा 8 यूज़ करते थे, जावा 11 यूज़ करते थे, या अभी भी बहुत सारे लोग क्या करते हैं, डेटा को रखने के लिए जब हम Project बनाते हैं तो उसके अंदर डेटा को स्टोर करना होता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप Project बना रहे हो और आपको अपने Project के अंदर किसी स्टूडेंट के ऑब्जेक्ट या स्टूडेंट की, स्टूडेंट का डेटा स्टोर करना है या किसी एम्प्लॉय का डेटा स्टोर करना है, प्रोजेक्ट के अंदर रखना ही होता है, या किसी टीचर का डेटा स्टोर करना है, या किसी अलग अलग टाइप का डेटा अपने प्रोजेक्ट के अंदर स्टोर करना होता है। तो डेटा को स्टोर हम लोग अपने प्रोजेक्ट के अंदर, एप्लीकेशन के अंदर रखते हैं ऑब्जेक्ट के अंदर। तो उस ऑब्जेक्ट को क्रिएट करने के लिए हमें क्लासेस क्रिएट करनी होती है, ठीक है। और उन क्लासेस को हम बोलते हैं POJO, POJO plain old Java objects, plain old Java objects, इन क्लासेस को हम लोग बोलते थे, ठीक है, प्लेन ओल्ड जावा ऑब्जेक्ट्स। इन्हीं क्लासेस को हम लोग डीटीओ बोलते हैं या एंटिटीज़ बोलते हैं, ठीक है। तो डीटीओ की हब से भी हम डेटा को रख एक जगह रख करके और दूसरी जगह में हम लोग ट्रांसफर करते हैं, इसलिए हम लोग बोलते हैं उनको डेटा ट्रांसफर ऑब्जेक्ट्स, डीटीओ भी बोलते हैं। तो उन क्लासेस का तरीका था भाई सिंपल, आप पहले क्लास बनाओ, फिर उसके अंदर आप इंस्टेंस वेरिएबल्स लो, देन कंस्ट्रक्टर बनाओ, देन उन वेरिएबल्स के कॉरस्पॉन्डिंग गेटर्स एंड सेटर्स बनाओ, एंड देन फिर अगर आपको कंपैरिजन वगैरह करना है या उस क्लास को कहीं आपको कलेक्शन में यूज़ करना है तो आप हैश कोड बनाओ, इक्वल्स मेथड बनाओ, देन टू स्ट्रिंग मेथड बनाओ। दैट मीन्स इतना सारा कोड आपको लिखना पड़ रहा है सिर्फ सिर्फ आपको डेटा को स्टोर करने के लिए। दैट मीन्स उस ऑब्जेक्ट के अंदर डेटा रखना है, आपको कम से कम बहुत सारे लाइन्स ऑफ कोड लिखना पड़ रहा है। मैं आपको एक बार लिख कर दिखाता हूँ। सपोज आपको स्टूडेंट टाइप का डेटा रखना है तो यहाँ पे हम लोग इंटरव्यू क्वेश्चंस के अंदर यहाँ फोल्डर बनाते हैं, यहाँ पे रिकॉर्ड और रिकॉर्ड्स। एंड अगर आपको स्टूडेंट टाइप का डेटा रखना है तो आप क्या करोगे, सिंपली स्टूडेंट डॉट जावा नाम से क्लास बनाओगे, एक प्लेन ओल्ड जावा ऑब्जेक्ट बनाओगे। इसके अंदर सबसे पहले आप प्राइवेट स्टूडेंट का नेम, स्टूडेंट नेम रखोगे, and then private private student ID रखोगे। ऐसा करके जितने मर्जी उतने आप प्राइवेट या स्ट्रिंग एड्रेस रखोगे, ठीक है। ऐसे करके आप पहले वेरिएबल्स बना लोगे, ठीक है। तो इसको भी स्ट्रिंग कर देते हैं, वेरिएबल्स बना लोगे, ये सारे इंस्टेंस वेरिएबल है। देन आप कंस्ट्रक्टर बनाओगे, तो लेट मी क्रिएट कंस्ट्रक्टर भी बहुत ईजी है, सारा चेक कर लो एंड ओके कर दो। ये पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर बन गया, एक बार सेव करो भाई, ठीक है। सो वेट कर लो भाई, यहाँ कंस्ट्रक्टर बना लेते हैं हम लोग। कंस्ट्रक्टर ऐसे मैं एग्जांपल लिख देता हूँ भाई, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ। कंस्ट्रक्टर्स बनाएंगे, अगर आपको पैरामीटराइज बनाना है, नॉट पैरामीटराइज बनाना है तो उस हिसाब से कंस्ट्रक्टर बनाओगे। देन आप गेटर्स बनाओगे, देन आप सेटर्स बनाओगे, देन आप हैश कोड बनाओगे, हैश कोड बनाओगे, देन आप इक्वल्स बनाओगे, देन आप टू स्ट्रिंग मेथड बनाओगे। एंड इन सबकी इंप्लीमेंटेशन आपको खुद से देनी पड़ेगी। That means many lines of code हमें लिखना पड़ेगा सिर्फ और सिर्फ डेटा कैरियर को क्रिएट करने के लिए। डेटा कैरियर को क्रिएट करने के लिए याद रखिए, सिर्फ और सिर्फ डेटा को कैरियर को क्रिएट करने के लिए आपको बहुत सारी लाइन्स लिखनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये सारी लाइंस जो आप फर्जी लिख रहे हो उनको हम लोग बॉयलर प्लेट्स कोड कहते हैं, ठीक है। दैट मीन्स वो बॉयलर प्लेट कोड है और वो आप सिर्फ काम करने के लिए लिख रहे हो।
इन्हीं प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए रिकॉर्ड लाया गया है जावा में। रिकॉर्ड की हेल्प से हम लोग क्या कर सकते हैं, हम immutable class बना सकते हैं या immutable class की हेल्प से हम लोग immutable ऑब्जेक्ट बनाएंगे and with the help of record अपने आप से गेट कंस्ट्रक्टर बन जाएगा, getter setters hash code equals to string सबकी इंप्लीमेंटेशन आपको मिल जाएगी। तो गेटर्स की हेल्प से हम लोग सिंपल डेटा कैरिंग ऑब्जेक्ट्स बना सकते हैं, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं डेटा कैरिंग ऑब्जेक्ट्स। और रिकॉर्ड हमें प्रोवाइड कर देगा अलग अलग तरीके की चीज़ें जो मैं आपको बता रहा था, जैसे हैश कोड की इंप्लीमेंटेशन, इक्वल्स की इंप्लीमेंटेशन, टू स्ट्रिंग की इंप्लीमेंटेशन, गेटर्स एंड सेटर्स, ये सब चीज़ हमें प्रोवाइड कर देगा। अभी प्रोवाइड कैसे करेगा, क्योंकि रिकॉर्ड भी एक तरह की क्लास ही है, लेकिन कंपाइलर क्रिएट कर देगा सब चीज़ें आपके रिकॉर्ड्स के अंदर, ठीक है। तो Java record is actually consist of one और मोर डेटा फील्ड। तो थोड़ा सा मैं मेंशन करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। Record consist of, record consist of one और मोर डेटा फील्ड्स, उसके अंदर आप डेटा फील्ड्स बनाओगे, ठीक है, डेटा फील्ड्स बना सकते हैं एंड उसके कॉरस्पॉन्डिंग हमें गेटर्स एंड सेटर्स ऑटोमेटिकली मिल जाएगा। दैट मीन्स बोल सकते हैं कि जावा कंपाइलर फिर ऑटो जनरेट लिख देते हैं भाई, Java compiler, compiler will auto generate getters, getters and setters नहीं होंगे, क्योंकि सेटर्स इसलिए नहीं होंगे क्योंकि ये जो क्लास होती है वो immutable होती है, तो जो एक बार डेटा चला गया उसको चेंज नहीं कर सकते, तो यहाँ पे सेटर्स की कहानी ही खत्म है, सेटर्स बनाने ही बनाने नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे गेटर्स हो जाएंगे, getters method generate getter methods, method जितने भी फील्ड्स होंगे उनके कॉरस्पॉन्डिंग गेटर मेथड्स आ जाएंगे एंड देन हमारे पास आ जाएगा हैश कोड की इंप्लीमेंटेशन, हैश कोड की इंप्लीमेंटेशन एंड देन हमारे पास आ जाएगा इक्वल्स की इंप्लीमेंटेशन, इक्वल्स भी आ जाएगा एंड टू स्ट्रिंग की भी इंप्लीमेंटेशन आ जाएगी, टू स्ट्रिंग की भी इंप्लीमेंटेशन आपको मिल जाएगी। तो ये आपको करने की जरूरत नहीं, बस आप फील्ड्स डिक्लेयर करिए, दैट्स इट, आपका सारा काम हो जाएगा, ठीक है। एंड बाकी जावा, बा-, बाकी जावा रिकॉर्ड्स के और भी फीचर हैं, बट इसको हम प्रैक्टिकल करते हैं। अभी आपको क्या करना है, लेट सपोज आपको एक एम्प्लॉय नाम से या आपको एक पर्सन नाम से कोई डेटा होल्ड करना है, तो आप क्या करिए, अभी आप नए फीचर जावा, नए वर्जन्स में आप डायरेक्टली यहाँ पे पर्सन डॉट जावा नाम से एक क्लास बनाइए एंड ये क्लास एक्चुअली नहीं बनाना, इट हमें बनाना है स्पेशल टाइप क्लास जो कि रिकॉर्ड है। तो आप यहाँ पे इसको करोगे रिकॉर्ड एंड पर्सन, ठीक है, एंड दैट्स इट, ठीक है। बाकी आप इसको पब्लिक भी कर सकते हो, पब्लिक मैंने कर दिया, ठीक है। तो ये रिकॉर्ड बन गया, लेकिन अभी इसके अंदर मैंने कोई भी वेरिएबल नहीं डाला है, ठीक है। वेरिएबल कैसे डालेंगे, हम लोग यहाँ पे आएंगे एंड ये होता है एक्चुअली इसका प्राइमरी कंस्ट्रक्टर। तो यहाँ पे हम आएंगे एंड अगर हमें पर्सन की आईडी लेनी है तो मैं यहाँ पे integer ID, string name, string address, string phone number, जितनी भी फील्ड्स लेना चाहो आप यहाँ पे ले सकते हो एंड दैट इट, बस आपका काम खत्म। इतना आपने किया और आपको बहुत सारी चीज़ मिल गई। मैंने आपको बताया था इसके इन कॉरस्पॉन्डिंग के, इन फील्ड्स के कॉरस्पॉन्डिंग आपको गेटर्स मिल गए, इन फील्ड्स के कॉरस्पॉन्डिंग कह सकते हैं गेटर्स मिल गए। उसके बाद हमें हैश कोड की इंप्लीमेंटेशन मिल जाएगी, हैश कोड मिल जाएगा, देन इक्वल्स भी मिल जाएगा एंड देन हमें टू स्ट्रिंग भी मिल जाएगा। तो हमें वो बॉयलर प्लेट्स कोड नहीं लिखने हैं जो हम फर्जी लिखा करते थे। अब इसको यूज़ करते हैं तो पुराना स्टूडेंट हम उड़ा देते हैं यार, ये स्टूडेंट हमें लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इस स्टूडेंट को मैंने हटा दिया एंड देन पहले मैं इसको कंपाइल करके आपको दिखा देता हूँ। एंड कंपाइल करने से पहले मैं जावा का वर्जन आपको दिखा देता हूँ। मैं जावा सेवनटीन यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। जावा सेवनटीन में आप इसको यूज़ कर सकते हो, जावा सी। एंड हम लोग पर्सन डॉट जावा को कंपाइल करेंगे। देखिए कंपाइल हो गया। कंपाइल होने के बाद हमारे पास पर्सन डॉट क्लास फाइल आ गई। इस पर क्लिक करेंगे, डी कंपाइल क्लास फाइल पर क्लिक करेंगे और आप देखोगे यहाँ पे एक क्लास क्रिएट हो गई है। ये कंपाइलर ने जनरेट किया है, ठीक है। कंपाइलर ने एक क्लास बना दी, स्पेशल टाइप की क्लास पर्सन। ये फाइनल एक्चुअली है, फाइनल रिकॉर्ड पर्सन, जो कि एक्सटेंड कर रही है एक रिकॉर्ड नाम से क्लास है। अब रिकॉर्ड के अंदर क्या है इसको भी हम देख सकते हैं, ठीक है। रिकॉर्ड के अंदर क्या है इसको भी हम देख सकते हैं, अभी मैं आपको दिखा दूंगा। एंड जो फील्ड्स बनी है वो प्राइवेट एंड फाइनल फील्ड्स हैं। दैट मीन्स एक बार ऑब्जेक्ट बन गया, उसके बाद एक बार इनिशियल वैल्यू आपने डाल दी, उसके बाद आप इन फील्ड्स की वैल्यू चेंज नहीं कर सक-, कर सकते। और इसीलिए इनको हम बोलते हैं ये फील्ड्स immutable है, जो फील्ड्स आपने यहाँ पे बनाई है, आईडी, नेम, एड्रेस, फ़ोन नंबर, तो एक ही बार डाल सकते हैं इसमें, ठीक है। चलो भाई बहुत बढ़िया। एंड ये सारी फील्ड ऐसे ही बनाई गई। देन हम आप, आप देखो यहाँ पे पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर बन गया, then to string method, then hash code and then equals and बाकी आपको गेटर्स मिल रहे हैं, ठीक है, सेटर्स नहीं मिल रहे हैं, मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। तो अब इसको यूज़ करते हैं। इसको यूज़ करने के लिए हम यहाँ पे आएंगे, एक बना लेते हैं main dot java and exactly main, and यहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं अपना रिकॉर्ड। तो एक वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं var and person is equal to new person, मैं यूज़ करूँगा पर्सन, ठीक है। एंड हम पर्सन में क्या पास कर सकते हैं यार, हम पर्सन में आईडी, नेम, एड्रेस, फ़ोन, तो आईडी में वन यूज़ करता हूँ, नेम में अपना नाम पास कर देते हैं Durgesh, एंड देन हमें पास करना है एड्रेस, तो हम लखनऊ पास कर देते हैं, लखनऊ पास कर देते हैं, एंड देन हमें फ़ोन नंबर पास करना है तो कुछ फ़ोन नंबर पास कर देते हैं। एंड देन क्योंकि हमें टू स्ट्रिंग की इंप्लीमेंटेशन मिल चुकी है तो हम डायरेक्टली एस आउट कर सकते हैं पर्सन को। इससे हमें ये भी पता चल जाएगा टू स्ट्रिंग की इंप्लीमेंटेशन मिली है कि नहीं मिली है। तो यहाँ पे आ जाते हैं एंड हम लोग कंपाइल करते हैं अपने मेन डॉट जावा को। कंपाइल हो गया, क्लियर कर लेते हैं, रन करते हैं जावा मेन, एंटर करेंगे। सो आप देखोगे, ये देखिए बिल्कुल आपको इंप्लीमेंटेशन मिल चुकी है, तभी ये चीज़ प्रिंट हो रहा है। इवन आप गेटर्स वगैरह प्रिंट यूज़ कर सकते हो, ऐसा आउट करेंगे, student dot I D print करना है तो आप आई डी यूज़ कर लो, ठीक है। फिर ऐसा आउट कर लीजिए, स्टूडेंट, सॉरी स्टूडेंट क्यों, मैं तो पर्सन यूज़ कर रहा हूँ ना, हाँ तो यहाँ पे आप पर्सन लिखिए, पर्सन, एंड अगेन फिर से आप यहाँ पे पर्सन डॉट आप एड्रेस यूज़ कर सकते हो, देन ऐसा आउट करिए पर्सन डॉट नेम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो एक बार मैं कंपाइल करता हूँ, दिखाता हूँ आपको।
कंपाइल हो गया, main dot main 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 main, ये देखिए, ठीक है। सो वन आईडी आया, एड्रेस लखनऊ आया, नेम Durgesh आया। तो इस हिसाब से हम लोग गेटर्स यूज़ कर सकते हैं और गेटर्स डायरेक्टली फील्ड का नाम होता है इसमें। इस तरह से हम लोग काम कर सकते हैं रिकॉर्ड्स क्रिएट करके। बस आपको सिंपली यहाँ पे रिकॉर्ड बनाना है इस तरह से, रिकॉर्ड कीवर्ड यूज़ करना है, देन आपको रिकॉर्ड का नाम लिखना है और यहाँ पे आप पैरामीटर्स पास कर सकते हो जो आपको primary constructor that means parameterise constructor के अंदर पास करना है, ठीक है। इस तरह से इस तरह से हम लोग काम कर सकते हैं। रिकॉर्ड्स फाइनल है, ये रिकॉर्ड फाइनल है, जैसे मैंने अभी ये डिकम्पाइल करके आपको दिखाया था, ये रिकॉर्ड जो बन रहा है वो फाइनल बन रहा है, दैट मीन इसका कोई सब क्लास नहीं हो सकता। तो यहाँ पे पॉइंट में आप मेंशन कर सकते हो records are final, records are final, that means no one या no other class extend that record, ठीक है। एक बार फाइनल हो गया तो कोई भी क्लास उसको एक्सटेंड नहीं कर सकती, इसलिए इसको बोलते हैं रिकॉर्ड्स हमेशा फाइनल होते हैं। अगर आपको एक से ज़्यादा कंस्ट्रक्टर बनाना है तो बिल्कुल आप एक से ज़्यादा कंस्ट्रक्टर बना सकते हो, यहाँ पे मल्टीपल कंस्ट्रक्टर बना सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल आप बनाते थे पब्लिक पर्सन एंड एक कंस्ट्रक्टर आपने और बना दिया। अब आप क्या करो, यहाँ पे सपोज आपको नेम और एड्रेस लेना है, आईडी खुद से जनरेट करनी है, तो आप बिल्कुल नेम यहाँ ले लो, string string name and string address. बाकी आप यहाँ दिस कीवर्ड की हेल्प से उसको पास कर सकते हो ऊपर, आईडी में टू पास कर दिया, नेम में नेम पास कर दिया, एड्रेस में एड्रेस पास कर दिया और हमने नल पास कर दिया फ़ोन में, ठीक है। बस तो होगा क्या, ये वाला कंस्ट्रक्टर जब आप कॉल करोगे तो ये कंस्ट्रक्टर कॉल होगा और इस दिस की हेल्प से आपका ये वाला कंस्ट्रक्टर कॉल हो जाएगा, ठीक है। तो आप मल्टीपल कंस्ट्रक्टर भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। You can use multiple constructor also, we can use we can use multiple constructor constructor, ठीक है। मल्टीपल कंस्ट्रक्टर भी आप बहुत आसानी से यूज़ कर सकते हो, जैसे मैंने दिखाया। एक बार हम लोग यूज़ करके देखते हैं। अगर आप चाहते हो तो ये कंस्ट्रक्टर यूज़ करो, अगर आप चाहते हो तो नेम और सिर्फ सिटी पास कर सकते हो, where person one is equal to new person and यहाँ इस बार हम पास करेंगे अंकित एंड एड्रेस में हम लोग पास कर देते हैं हाँ दिल्ली, दिल्ली, और प्रिंट करके देखते हैं भाई क्या प्रिंट हो रहा है। एस आउट पर्सन वन को हम लोग प्रिंट करते हैं, कंपाइल रन करते हैं, सी एल एस कर लेंगे, कंपाइल जावा मेन। ये देखिए, ठीक है, आईडी में दो आ चुका है, नेम में अंकित आ चुका है, एड्रेस में दिल्ली एंड फ़ोन में नल आ चुका है। इसका सिंपल सा मतलब होता है जब आपने ये वाला कंस्ट्रक्टर कॉल किया तो ये वाला कंस्ट्रक्टर कॉल हुआ, यहाँ से आपने दो वैल्यूज़ पास की थी, ये दोनों वैल्यूज़ ऊपर गई नेम में एंड एड्रेस में, बाकी आईडी टू चली गई एंड फ़ोन नंबर नल चला गया। अब अगर आगे बढ़े तो हम लोग अपने रिकॉर्ड्स के अंदर मेथड्स भी क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। हम अपने रिकॉर्ड्स के अंदर मेथड भी क्रिएट कर सकते हैं। पर्सन रिकॉर्ड है ना ये पर्सन रिकॉर्ड, इसके अंदर मेथड्स भी बहुत आसानी से क्रिएट कर सकते हैं। और मेथड हम दोनों तरह के मेथड क्रिएट कर सकते हैं, इंस्टेंस मेथड भी और स्टैटिक मेथड भी। इंस्टेंस मेथड इस, इस रिकॉर्ड के ऑब्जेक्ट पे कॉल होंगे और स्टैटिक मेथड्स कॉमनली शेयर होंगे, दैट मीन्स इस रिकॉर्ड के नेम पे डायरेक्टली कॉल कर सकते हो, ठीक है। चलो भाई बना के मैं दिखाता हूँ। हमने कहा पब्लिक वॉइड डिस्प्ले नेम, एक मैंने मेथड बना लिया डिस्प्ले नेम, एंड मैं यहाँ कहूँगा Hello I am, hello I am, and then हम लोग नेम प्रिंट कर देंगे। एंड स्टैटिक मेथड में पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, नहीं मेन क्यों बना रहे हैं भाई, पब्लिक स्टैटिक वॉइड और जस्ट टेस्ट, जस्ट टेस्ट, ठीक है। तो रिकॉर्ड के अंदर हम दोनों तरह के मेथड्स को बहुत आसानी से बना सकते हैं। इसके अंदर अभी हम लोग कुछ प्रिंट कर देते हैं sout, this is testing static method, static methods, ठीक है। सेव करते हैं एंड इसको कॉल करने की कोशिश करते हैं दोनों को। सबसे पहला तो हम डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं ऑब्जेक्ट पे, हम डायरेक्टली लिख सकते हैं पर्सन डॉट डिस्प्ले नेम, ये इंस्टेंस मेथड है। और क्लास नेम पे, मतलब रिकॉर्ड के नेम पे डायरेक्टली हम लोग कॉल कर सकते हैं जस्ट टेस्ट, सिंपल जैसे हम लोग क्लास में करते थे। तो हम यहाँ पे आएंगे and java c main dot java java main enter करेंगे। सो आप देख लो, hello I am Durgesh and this is testing static method, ठीक है। इवन हम पर्सन वन पे भी कॉल कर सकते हैं, वन पे भी डिस्प्ले नेम कॉल कर सकते हैं। इस बार दूसरे ऑब्जेक्ट का नाम प्रिंट होगा, तो मैं आपको दिखाता हूँ एक बार, नहीं देखिए, ठीक है। Hello I am Ankit and this is static test. तो आप देख सकते हो, कहने का मतलब दोनों हम लोग we can create instance method as well as we can create, we can create static method also inside record, ठीक है। बाकी एक चीज़ मैंने आपको बता दिया, आप डेटा को चेंज नहीं कर सकते because object final होता है। तो अगर आप एक बार ऑब्जेक्ट बन गया, सपोज पर्सन वन बन गया, पर्सन एंड पर्सन वन बन गया, तो अगर आप चेंज करना चाहो तो कोई तरीका नहीं चेंज करने का। आपके पास कोई सेटर मेथड मिलता नहीं है, सेट नाम से कोई मेथड मिलता नहीं कि सेट आईडी कर लो, ठीक है। सेट आईडी नाम से कोई मेथड नहीं है, अगर आप डाल भी दोगे तो एरर आ जाएगी। देखिए कंपाइल करिए, ये देखिए, ठीक है, cannot find symbol set ID. और सिंपल आप सोचोगे आईडी से, तो आईडी से भी आपको मेथड नहीं मिलेगा, that means आपको कोई सेटर मेथड नहीं मिल रहा है। और सेटर मेथड नहीं मिल रहा है तो वैल्यूज़ नहीं सेट कर सकते क्योंकि प्रॉपर्टीज़ तो प्राइवेट है। तो अगर आप person dot I D equal to ऐसे यूज़ करोगे तब तो और दिक्कत होगी क्योंकि प्रॉपर्टीज़ क्या प्राइवेट है। Field person dot I D is not visible, आप देख सकते हो कि इस ऑब्जेक्ट से आईडी विजिबल नहीं है, उस क्लास के अंदर ही आप इसको यूज़ कर सकते थे। तो इसका मतलब ये ऑब्जेक्ट immutable है, एक बार जो डेटा चला गया इसके ऑब्जेक्ट में पर्सन के, पर्सन वन के, तो दोबारा चेंज नहीं हो सकता, ठीक है। सो आप बोल सकते हो यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट होते हैं, records objects are, objects are हाँ immutable, immutable once, once created value can not be changed, ठीक है। तो इस हिसाब से कर सकते हो, हालांकि आप नया ऑब्जेक्ट बना सकते हो, नई वैल्यूज डाल सकते हो। तो ये रही कहानी भाई, मेथड, ये रही कहानी रिकॉर्ड्स की, और मैंने आपको इतने सारे पॉइंट समझाए एंड I hope आपको पॉइंट समझ में आए होंगे विद प्रैक्टिकल। तो हम लोगों ने यहाँ पे समझे आठ, टोटल एट पॉइंट्स।
एंड बाकी एट पॉइंट समझ गए एंड बाकी हम लोग ने प्रैक्टिकल समझ लिया। तो आई थिंक अब आप आंसर दे दोगे कि एक्चुअली रिकॉर्ड्स किस लिए यूज़ किए जाते हैं। रिकॉर्ड यूज़ किए जाते हैं डेटा कैरी करने के लिए। जैसे हम लोग POJO plain old Java objects use करते थे, उसमें बहुत सारा कोड लिखना पड़ता था, जो डी टी ओ वगैरह हम लोग लिखते थे, उसमें हम लोग को बहुत सारा कोड लिखना पड़ता था। तो रिकॉर्ड्स ने क्या किया, उसको सिंप्लीफाई कर दिया कि भैया अब आपको बॉयलर प्लेट कोड लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप बस रिकॉर्ड बनाइए, जो इंपॉर्टेंट कोड्स हैं वो हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। बट रिकॉर्ड बनाएंगे तो उसके कुछ रूल्स हैं। रूल्स यही है कि रिकॉर्ड्स के जो ऑब्जेक्ट हैं वो immutable हैं, आपको कोई सेटर मिलेगा नहीं, आप उसमें कोई वैल्यूज़ को सेट नहीं कर सकते। इसके मतलब कह सकते हैं इसके अपने रूल्स हैं। तो रूल्स मैंने आपको बता दिया, समझा दिया विद प्रैक्टिकल। आई होप आपको ये वाला वीडियो भी अच्छा लगा होगा। एंड अगर आपने यहाँ पे Java interview questions and concepts की Playlist नहीं एक्सेस की तो आप जाकर के एक्सेस कर सकते हैं। हाँ, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगा। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जल्दी से 200 के हिट करना हम लोग को। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।